नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है ANSH STD GURU में। मैं हूं आपका दोस्त सलीम। दोस्तों, veer bahadur singh purvanchal university से एक बार फिर नई नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। इस नोटिफिकेशन में क्या है, इसके बारे में आप सभी को फुल डिटेल्स बताने वाला हूं। सबसे पहले बात करते हैं जो आज का नोटिफिकेशन जारी किया गया है, उसमें बताया गया है कि चुनौती यानी यानी कि जो चुनौती मूल्यांकन के हेतु जो स्टूडेंट इच्छुक है, यानी कि अपना मूल्यांकन फिर से कराना चाहते हैं, जो स्टूडेंट इच्छुक है वो फटाफट फॉर्म को अप्लाई कर दें। क्या है फुल डिटेल्स में नोटिफिकेशन के माध्यम से और भी डिटेल हम जाने का प्रयास करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये आपका दो पेज का नोटिफिकेशन, इसमें मेंशन किया गया veer bahadur singh purvanchal university लिखा है चुनौती मूल्यांकन के लिए छात्रों के लिए दिशा निर्देश कुछ पॉइंट बताए गए हैं। लिखा है कृपया राजभवन लखनऊ द्वारा प्रदेश के समस्त राज्य विश्वविद्यालयों में संस्थानों के चुनौती मूल्यांकन हेतु जैसी एक व्यवस्था लागू करने का निर्णय लिया गया है, जिसके लिए निर्धारित गाइडलाइंस मानक निर्देश को विश्वविद्यालय कार्य परिषद की बैठक 21 जनवरी के कार्यसूची 4 के अंतर्गत प्रस्तावित चुनौ-, चुनौती मूल्यांकन अध्यादेश का क्रियान्वयन विश्वविद्यालय स्तर से किए जाने हेतु सहमति प्रदान की गई है। कहने को दोस्तों साफ साफ मतलब कि 21 जनवरी को कार्यसूची का एक बैठक और की जाएगी, जिसमें आपको बताया जा रहा है इसकी सहमति आपको प्राप्त कर दी गई है। फिर बताया जा रहा है चुनौ-, चुनौती मूल्यांकन हेतु निम्नलिखित दिशा निर्देशों को अपने स्तर से महाविद्यालय में प्रसारित करने का कष्ट करें। ठीक है, फिर बताया गया है यहाँ देखिएगा चुनौती मूल्यांकन दो चरणों में होगा। जो भी आपके होंगे चुनौती मूल्यांकन वो दो चरणों में होगा। पहला, मूल्यांकित मूल उत्तर पुस्तिका की संचरित प्रति यानी कि सेकंड कॉपी देखने की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। फिर दूसरा, मूल्यांकित उत्तर पुस्तिका का अवलोकन करने के लिए उपरांत और मूल्यांकन के असंतुष्ट होने पर पुनः मूल्यांकन हेतु आवेदन करने की सुविधा उपलब्ध रहेगी। जैसे एक बार आप देख सकते हैं, अगर आपको लगता है कोई दिक्कत है तो फिर से आप उसे पुनः मूल्यांकन का यानी कि रीचेक कॉपी कराने का आवेदन की सुविधा उपलब्ध करा दी जाएगी। आवेदन की अवधि आपको 30 दिन तक दी जाएगी। प्रथम चरण में होने वाले को 30 दिन की ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसका जो चु-, प्रथम चरण के जो चुनौती मूल्यांकन होगा उसमें आपको 300 रुपये प्रति प्रश्न पत्र ऑनलाइन आपको जमा करना होगा। उत्तर पुस्तिका उपलब्ध कराने के संबंध में आवेदन के उपरांत परीक्षार्थी को मूल्यांकित मूल उत्तर पुस्तिका की संचरित प्रति सेकंड कॉपी अवलोकन हेतु ऑनलाइन उपलब्ध कराई जा सकती है। जैसे आपको बताया जा रहा है कि आवेदन के उपरांत परीक्षार्थी को मूल्यांकित जो उत्तर पुस्तिका दिखाई जाएगी वो सेकंड कॉपी दिखाई जाएगी, उसकी कॉपी करके दिखाई जाएगी। फिर इसमें आवेदन की अवधि दूसरी जो दूसरी सेकंड वाला दिया गया है, इसमें आपको बताया जा रहा है चुनौती मूल्यांकन का आपका ढाई सौ रुपये है, ऑनलाइन प्रति प्रश्न पत्र ढाई हज़ार रुपये होंगे।
और चुनौती मूल्यांकन के प्रताप जो अंक होंगे दोनों विषयों के परीक्षकों द्वारा प्रदत्त जो अंक औसत अंक निकाला जाएगा और वह औसत अंक रूप में स्वीकृत होगा, अंक पत्र देय होगा, चाहे वो मूल प्राप्तांकों से कम हो या अधिक। आपको ये भी बताया जा रहा है कि अगर आप असंतुष्ट हैं उसके बाद फिर से एक बार रीचेक होगी तो उसमें अगर आप जो अंक होगा वो आपको मानना होगा, चाहे वो कम हो या ज़्यादा। फिर यदि औसत मूल प्राप्तांकों में 20% से अधिक का अंतर होता है तब परीक्षार्थी द्वारा जमा किए गए शुल्क ढाई हज़ार रुपये में से एक हज़ार रुपये की धनराशि काट कर शेष परीक्षार्थी को वापस कर दिया जाएगा। यानी कि आपने अगर मान लीजिए कॉपी अपना आप फिर से रीचेक करवाएं और उसमें आपका 20% से अधिक अंक का अंतर आता है तो आपको 10% या 50% पैसे वापस कर दिए जाएंगे, नहीं तो सारे रख लिए जाएंगे। ये आपको बताया जा रहा है कि ढाई हज़ार अगर आप जमा करते हैं तो आपको एक हज़ार रुपये वापस कर दिया जाएगा। ये नोटिफिकेशन आज अभी अभी आई हुई है और इसी प्रकार से कोई भी नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल ANSH STUDY GURU से जुड़े रहिएगा साथियों।